चरणजीत सिंह सापरा, उसके बाद आ रहा हूं शिवम त्यागी। सापरा जी, अगर जीते तो जीत का सेहरा किसके सिर पर बांधेंगे बताइए इन असेंबली इलेक्शंस का? राहुल गांधी के सिर पर या फिर जो स्टेट में आपके चेहरे हैं उन पर?
देखिए मानक जी, मैं आपको बताऊं कि Congress पार्टी जो है वो हमेशा यही कहती है, जो भी चुनाव हम जीतते हैं निश्चित रूप से उसका श्रेय जो है वो उस नेता को जरूर जाता है, केंद्रीय नेता को, जो उस कैंपेन को पूरी तरह से लीड करता है। और Congress पार्टी का जहां तक सवाल है, श्री राहुल गांधी जी आ, को श्रेय तो निश्चित रूप से जाएगा, लेकिन हमेशा चाहे हम Karnataka जीते या चाहे हम हिमाचल जीते, हमारे लोगों ने श्रेय जो है वो राज्य के नेताओं को भी दिया है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में क्या होता है, देखिए हिमाचल के चुनाव में और Karnataka के चुनाव में हुआ क्या, ये चुनाव जो है वो नरेंद्र मोदी जी के चेहरे पर दोनों राज्यों के चुनाव लड़े गए। खुद नरेंद्र मोदी जी ने जब हिमाचल के अंदर प्रचार किया तो उन्होंने कहा कि आपका हर वोट जो है वो मोदी को जाएगा। और Karnataka के अंदर भी कोई बोम्मई के चेहरे पर या येडियूरप्पा के चेहरे पर, किसी और के चेहरे पर चुनाव नहीं लड़ा गया, वो मात्र नरेंद्र मोदी जी के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया है। तो ये अगर Karnataka और हिमाचल में हार होती है तो वो नरेंद्र मोदी जी की हार हुई है। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से विनोद जी अभी बता रहे थे कि केंद्रीय नेतृत्व को एक संरक्षण देने का काम जो है वो बाकी की पार्टी पूरी तरह से करती है, लेकिन सच बात यह है कि वो ये दोनों चुनाव में हार वो नरेंद्र मोदी जी की हार हुई है। अब आप अग्नि परीक्षा की बात बार बार कर रहे हैं, ये अग्नि परीक्षा जो है ये मात्र राहुल गांधी जी की अग्नि परीक्षा नहीं है, ये अग्नि परीक्षा तो नरेंद्र मोदी जी की भी है, अग्नि परीक्षा तो भारतीय जनता पार्टी की भी है, क्योंकि इसी से आगे तय होगा कि आगे का राजनीति का स्वरूप भारत के अंदर में क्या होगा। और राहुल गांधी जी जो है वो एक क्लियर थॉट लेकर के चल रहे हैं। कहीं भी वो रैली करते हैं तो उनके विषय बहुत क्लियर होते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का जो एजेंडा है वो नफरत है, विभाजनकारी राजनीति है, या फिर वो लोगों के साथ छलावा कर रहे हैं। Congress पार्टी की राजनीति जो है वो मोहब्बत की है, हम मोहब्बत का इशारा देते हैं, मोहब्बत का पैगाम ले जाते हैं, सदाचारी की भावना रखते हैं और सच्चाई बोलते हैं।
ओके सापरा जी, ओके ठीक है, ओके
ये हमारा आज भी जो उन्होंने भाषण किया मध्य प्रदेश के अंदर, वो इसी पे उन्होंने भाषण किया है।
ठीक है, ओके सापरा जी, अब आपने देखिए बहुत ईमानदारी से यह तो मान लिया कि जीत का श्रेय हमने राहुल गांधी को भी दिया और साथ ही साथ हमने स्थानीय नेताओं को भी दिया। अगर स्थिति को पलट दें, आप अगर ये चुनाव हार जाते हैं, पांच में से तीन चार हार जाते हैं, तो क्या फिर हार का ठीकरा, हार की जिम्मेदारी भी मिली जुली देंगे आप स्थानीय नेताओं को भी और राहुल गांधी को भी देंगे?
देखिए, अभी विनोद जी ने आपको बताया ही है कि राहुल गांधी एकमात्र ऐसे नेता हैं जिन्होंने 2019 में अगर हम चुनाव नहीं जीते तो उन्होंने राजीनामा दिया है। उन्होंने खुद स्वीकृत किया, खुद स्वीकारा कि ये जो हार हुई है ये मेरी हार हुई है तो मैं राजीनामा देता हूं। तो Congress पार्टी जो है वो इस तरह से श्रेय के लालच में नहीं रहती है। हम जो है वो दूध का दूध पानी का पानी और आगे किस तरह से बढ़ना है। हमारे से अगर कोई गलतियां हुई है तो उसका इंट्रोस्पेक्शन होना चाहिए, हमें उस पर मंथन करना चाहिए कि किस तरह से आगे हमको जीतना है। हार जीत तो होती है, लेकिन हम कभी भी हारने के बाद में कभी भी हम निराश होकर के नहीं बैठे, ये आपने देखा होगा।
सापरा जी, लोकसभा और विधानसभा चुनाव के नतीजों में और उसकी ज़िम्मेदारी लेने में थोड़ा सा फ़र्क कर दीजिए।
आदरणीय राहुल गांधी जी का और उनकी पूरी टीम की एक तारीफ तो आज जनता भी करती है। जिस तरह से चुनाव इतने हम नहीं भी जीते तो भी भारत जोड़ो यात्रा निकली ना, जनता के साथ संपर्क किया ना।
सापरा जी, मान लिया, मैं मानता हूँ। सापरा जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। सापरा जी, ये तो फैक्ट है, ये तो तथ्य है, इसे कोई नकार नहीं सकता। 19 के चुनाव में हार के बाद राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद छोड़ दिया था, लेकिन मैं तो विधानसभा चुनाव की बात कर रहा हूँ। आपने कहा ना स्टेट लीडर्स को भी श्रेय जाता है, फिर राहुल को भी जाता है, यानी असेंबली इलेक्शंस की बात हो रही है।
हाँ, तो हिम्मत है तो भारतीय जनता पार्टी जब अभी नरेंद्र मोदी जी के नाम पर चुनाव हारे हैं दो राज्यों के तो राजीनामा देते ना।
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अगर स्टेट इलेक्शंस में खराब प्रदर्शन होता है तो क्या उसकी भी मिलीजुली ज़िम्मेदारी लेंगे?
क्या? हाँ हाँ, नहीं, देखिए, मैं मैंने आपको एक बात स्पष्ट बता दी कि मेजर श्रेय जो है वो पार्टी नेतृत्व को जाता है, जो कैंपेन को लीड करता है निश्चित रूप से उसको जाता है। लेकिन ये कहीं नकारा नहीं जाता कि ग्रासरूट के जो नेता है या ग्रासरूट का कार्यकर्ता है, खुद राहुल गांधी जी कहते हैं अपने भाषणों में जीतने के बाद में कि ये ये जीत जो है ये मेरी मेरे हर एक कार्यकर्ता की जीत है, Karnataka के कार्यकर्ता की जीत है, हिमाचल के कार्यकर्ता की जीत है। ये तो खुद राहुल गांधी जी ने कहा है।
ओके ओके,
वो कोई श्रेय खुद नहीं लेते हैं, वो नरेंद्र मोदी जी के जैसे नहीं है, वो श्रेय जो है खुद बांटते हैं अपने कार्यकर्ताओं में, अपने राज्य के नेताओं में और अपनी सारी टीम के अंदर बांटते हैं।
ठीक है, ठीक है, ओके।